नमस्कार, News1India देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ अंशिका पाठक। बात आज दिल्ली की करेंगे, जहाँ दिल्ली में आज BJP कोर ग्रुप की बैठक हुई। बैठक में तमाम बड़े नेता समेत यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ भी शामिल हुए। इस बैठक में यूपी विधानसभा चुनाव के लिए पांचवें चरण के उम्मीदवारों के नामों पर चर्चा हुई है। अब पांचवां चरण, उसको लेकर उम्मीदवारों के नामों पर मंथन हुई। अब बहुत जल्द पांचवें चरण के लिए भी भारतीय जनता पार्टी उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर देगी। आपको बता दें कि अभी तक
मुख्यमंत्री।
पहले, दूसरे और तीसरे, चौथे चरण के लिए उम्मीदवारों के नामों का चयन ऐलान हो गया है और अब पांचवें चरण के चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी उम्मीदवारों के नामों का ऐलान करेगी और इसको लेकर बातचीत के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी इस कोर ग्रुप की बैठक में शामिल हुए थे। इसमें चर्चा की गई। बहुत जल्द पांचवें चरण के उम्मीदवारों की सूची भी बनकर तैयार हो जाएगी और ऐलान नामों का बहुत जल्द किया जाएगा। पांचवा चरण बेहद ही महत्वपूर्ण है। हालाँकि पहले चरण के लिए ज्यादा समय नहीं बचा है, बहुत जल्द वोटिंग शुरू हो जाएँगे और पांचवें चरण के लिए अभी नामों को लेकर मंथन जारी है। तो सीएम योगी भी इस कोर ग्रुप की मीटिंग में बैठे रहे। लगभग साठ विधानसभा सीटों पर मतदान होगा पांचवें चरण में और कुछ खास महत्वपूर्ण सीटें ऐसी हैं जो इनमें शामिल हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दावा किया कि उन्हें सूत्रों से पता चला है कि प्रवर्तन निदेशालय उनके कैबिनेट मंत्री सत्येंद्र जैन को पंजाब विधानसभा चुनाव से ठीक पहले गिरफ्तार करने जा रहा है। उन्होंने केंद्र पर आगामी चुनाव में बीजेपी के हार जाने का एहसास हो जाने के बाद आम आदमी पार्टी को निशाना बनाने का आरोप लगाया है। केजरीवाल ने कहा कि आम आदमी पार्टी के नेता और कार्यकर्ता इन एजेंसियों से नहीं डरते क्योंकि उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है और उन्हें अदालत से राहत मिलेगी। उन्होंने बीजेपी को जैन या उनकी पार्टी में किसी को भी गिरफ्तार करने के लिए ईडी या सीबीआई जैसी किसी भी अन्य एजेंसी को भेजने की चुनौती भी दी है।
का वेलकम है, जब मर्जी आए। आजकल मैं पंजाब में हूँ, पंजाब के इलेक्शन है, हो सकता है इलेक्शन की वजह से ऐसा कोई प्लान हो। आ, पीछे तो नहीं हटेंगे, इलेक्शन में हम पूरी जम के लड़ेंगे, पंजाब के अंदर फिर हम जरूर जीतेंगे। और अगर उनका जो भी मन है, पिछले पहले भी मेरे घर पे दो बार रेड कर चुके हैं, तब भी कुछ नहीं मिला था, फिर से आ जाएँ, वेलकम. मैं तो कह रहा हूँ वेलकम है ना ये। अभी मैं पंजाब में हूँ, लुधियाना में हूँ, इस टाइम लुधियाना के अंदर हूँ। कल मैं अपना दिल्ली पहुँच जाऊँगा वापस, दिल्ली आ जाएँ, लुधियाना आ जाए, जहाँ मर्जी आ जाएँ, वेलकम.
कर्णपुरा में स्कूल की हालत भी खराब है। आम आदमी पार्टी के नेता राजीव गोयल ने उत्तरी दिल्ली नगर निगम के वार्ड नंबर निन्यानवे कर्णपुरा में आरटीआई के ज़रिए खुलासा किया और उन्होंने कहा कि 44 पार्कों की देखभाल में महज चार माली हैं। माली की कमी की वजह से कर्णपुरा वार्ड निन्यानवे के पार्कों की हालत काफ़ी खराब है। ये आरटीआई के माध्यम से बड़ा खुलासा हुआ है। तो वहीं आरटीआई के जवाब में निगम के स्कूलों की हालत भी काफ़ी खराब बताई गई है। पहले इस वार्ड में छह स्कूल हुआ करते थे, लेकिन अब महज चार स्कूल ही बचे हैं, जिसमें कि उन स्कूलों की हालत भी काफ़ी खराब है। स्कूलों के अंदर कंप्यूटर खराब पड़े हुए हैं। इन स्कूलों और पार्कों की सुध लेने वाला कोई नहीं है। तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि
आज करीब करीब 1600 स्कूल हैं पूरी दिल्ली भर में निगम के। अगर हमने एजुकेशन सिस्टम को दुरुस्त करना है तो ये चीज़ें ऊपर से नीचे आती हैं। मैं खाली निगम पार्षद की बात नहीं कर रहा, इनके जोन के डिप्टी चेयरमैन हैं, ये ये तो जोन के डिप्टी चेयरमैन खुद ही हैं, इनके जोन के चेयरमैन हैं, इनके ऊपर मेयर साहब बैठे हैं, एमसीडी के पूरा भारी भरकम इंफ्रास्ट्रक्चर है, अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए का बजट है, जिसके अंदर पार्कों की पोजीशन मैंने आपको बताई कि क्या चल रही है, बस से बदहाल है। वो खुद कह रही हैं कि कुत्ते बहुत घूम रहे हैं, गायें बहुत घूम रही हैं, खुद कह रही हैं कि कूड़े उठाने की गाड़ियाँ खराब हैं तो कूड़ा कहाँ से उठे, कूड़ा नहीं उठ पा रहा, पार्क खराब है। खुद कह रही हैं हमारे पेड़ पौधे सूख रहे हैं, हम पानी नहीं दे पा रहे, हमारे पास कर्मचारी नहीं है। खुद कह रही हैं कि हमारे अपने अधिकारी अनुचित कार्य कर रहे हैं, रिटायर्ड अधिकारी। खुद कह रही हैं रेहड़ी पटरी बहुत लग रही है, मैं उनका कुछ नहीं कर पा रही। खुद कह रही हैं कि भाई स्कूल के प्रिंसिपल हमें लिख के देने कि जी कंप्यूटर एजुकेशन ज़ीरो बटा जीरो है। इन सारी परिस्थितियों में अगर स्कूल ख़राब है, पार्क ख़राब है, पाँच साल से रिजल्ट नील है, क्या तो हम बच्चों को लेकर आगे बढ़ेंगे, क्या हम इस क्षेत्र के अंदर जो लोग हैं उनको हम पार्कों की व्यवस्था देंगे। आज।
देश में जहाँ एक और गणतंत्र दिवस की तैयारियाँ जोरों पर चल रही हैं तो दूसरी ओर तमाम सुरक्षा एजेंसियाँ अलर्ट पर हैं और जगह जगह सुरक्षा व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। News1India की टीम ने दिल्ली के आनंद विहार पर सुरक्षा का जायजा लिया तो हैरान करने वाली तस्वीर सामने आई है। आनंद विहार बस अड्डे पर सुरक्षा व्यवस्था के लिए मेटल डिटेक्टर मशीन लगाई गई है, लेकिन वहाँ पर कोई भी सिक्योरिटी जवान तैनात नहीं है। इतना ही नहीं, मेटल डिटेक्टर मशीन भी खराब पड़ी हुई है।
इस समय मौजूद हैं दिल्ली के आनंद विहार आईएसबीटी बस अड्डे पे और हम आपको एक नज़ारा दिखाना चाहेंगे। यहाँ दिल्ली पुलिस की ओर से सिक्योरिटी के लिए एक दिल्ली पुलिस ने बैनर लगा रखा है, दिल्ली पुलिस सतर्क रहें, आपके निकट बम हो सकता है। लेकिन मात्र सिर्फ ये लोगों को सतर्क करने के लिए है और दिल्ली पुलिस की तरफ से ऐसा कोई भी सुरक्षा का इंतजाम यहाँ नज़र नहीं आ रहा है। वहाँ एक मशीन लगी हुई है जो मशीन इस, लेकिन लोगों की सुरक्षा राम भरोसे चल रही है। इससे पहले 14 जनवरी को दिल्ली के गाजीपुर मंडी में एक बम भरा बैग मिला था, जिसको एनएसजी के कमांडो ने अपने पास लेके डिस्पोज कर दिया था। लेकिन वहीं अगर आज हम सिक्योरिटी की बात करें दिल्ली के आनंद विहार पे, तो यहाँ कोई भी सिक्योरिटी का इंतजाम नहीं किया गया। लोग ये सुरक्षा राम भरोसे है। इसके लिए जब हमने अधिकारियों से बात करने की कोशिश की तो अधिकारी बचते नजर आए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर 14 जनवरी को जब दिल्ली के गाजीपुर मंडी में बम मिला, उसके बाद भी 26 जनवरी निकट है, कोई सिक्योरिटी का बंदोबस्त क्यों नहीं है? अगर इतनी बड़ी लापरवाही लोगों के साथ करी जाएगी तो आखिर सुरक्षा का भरोसा लोग किस पे करें? मैं News1India के लिए दिल्ली से रवि कुमार। इस समय।
राजधानी दिल्ली में भारत के नंबर वन पुलिस स्टेशन थाना सदर बाजार से भौकाल टू वेब सीरीज की आधिकारिक रिलीज पर रियल लाइफ हीरोज के साथ रियल लाइफ हीरो का इंटरैक्शन प्रोग्राम रखा गया था। दिल्ली पुलिस जिला नॉर्थ ने MX Player टीम के साथ मिलकर दिल्ली पुलिस के रियल लाइफ हीरोज प्रमुख पत्रकारों और भौकाल टू के मुख्य किरदार रियल लाइफ के हीरो मोहित रैना के बीच वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इंटरैक्टिव सत्र का आयोजन किया गया।
आज 21 जनवरी 2022 को थाना सदर बाजार में, जो कि इंडिया का नंबर वन थाना 2021 में घोषित हुआ था, वहाँ पर MX Player की एक सीरीज़ है भौकाल टू, जो कि एक क्राइम थ्रिलर है, पुलिस रियल पुलिसमैन की स्टोरी पे बेस्ड है, वो उसका रिलीज़ हुआ है। रियल हीरोज़ जो कि इसके मोहित रैना हैं और जो रियल हीरोज़ हैं जो दिल्ली पुलिस के, हमने 75 ब्रेव हार्ट्स, क्योंकि आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है तो 75 जो पुलिसमैन हैं उनके साथ इंटरेक्शन हुआ है, बड़ा अच्छा फ्रूटफुल इंटरेक्शन हुआ। भौकाली की बात आए तो यही बात आती है कि असली भौकाली वही है जो कि एक क्रिमिनल है, क्रिमिनल के मन में कानून के प्रति खौफ पैदा करना और जो आम नागरिक है, जो एक कॉमन मैन है, उसके मन में एक विश्वास पैदा हो, एक भरोसा पैदा हो कानून के प्रति।
राजधानी दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में हुई हत्या के मामले में पुलिस ने 24 घंटे के भीतर सुलझा लिया है मामले को और आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया है। पकड़े गए तीनों आरोपी गैंगस्टर पर बनी फिल्म को देख गैंगस्टर बनना चाहते थे। पुलिस ने इनके कब्जे से हत्या में इस्तेमाल चाकू भी बरामद कर लिया है।
गैंगस्टरों पर बनी मूवी भौकाल और पुष्पा को देखने के बाद तीन नाबालिगों ने अपना एक नया बदनाम गैंग बना डाला और गैंग को प्रचलित करने के लिए एक युवक को मौत के घाट भी उतार दिया, परंतु वो भूल गए इन्हीं फिल्मों में दिखाया जाता है कि कानून के हाथ लंबे होते हैं। थाना जहांगीरपुरी ने हत्या के 24 घंटे के अंदर ही इन नाबालिगों का गैंग भंडाफोड़ कर दिया और इन तीन नाबालिगों को गिरफ्तार कर जेल के पीछे भेजने का काम किया है। जिस तरीके से युवा इन फिल्मों को देखकर गैंगस्टर बनने की कामना कर रहे हैं, वहीं ये भूल जाते हैं कि इनका जो आखिरी रास्ता है वो जेल के पीछे जाता है। दिल्ली से किरणपाल सिंह की एक खास रिपोर्ट।